हाय फ्रेंड्स, सबको स्वागत है safety for all zero one channel पर। आज हम लोग बात करेंगे Barge safety checklist के बारे में। तो ये checklist कैसे बनाया जाता है, उसमें क्या क्या चेक करना पड़ता है, उसके बारे में बात करेंगे आज। ये आज checklist शुरू करने से पहले आप लोगों को एक बात बोल देता हूँ, अगर ये चैनल में आप नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए सबसे पहले जो करेंगे हम लोग यहाँ कंपनी का लोगो लगाएंगे। कंपनी का लोगो लगाने के बाद ये हेडिंग देंगे, project site name, sub contractor name, registration number, inspection date ये लिखेंगे। डेली बेसिस पे या मंथली जो हो रहा है यहाँ देंगे। उसके बाद जो चेक करेंगे हम लोग, ये आपका सीरियल नंबर देंगे, पार्ट आइटम, इंस्पेक्शन मेथड और डेट वाइज जो चेक करते हैं। तो सबसे पहले जो है deck safety handrail, track fixing device जो है, कनेक्टिंग प्लेटफॉर्म, और यहाँ देखिए इंस्पेक्शन मेथड भी देख लीजिए आप, wire rope, winch, mooring device, engine, hydraulic device, life jacket, extinguisher, engine, hydraulic, hydraulic pipe जो चेक करेंगे। उसके बाद लाइफ जैकेट, एक्सटिंग्विशर चेक करेंगे हम लोग। और जो अगर फायर एक्सटिंग्विशर जैसे हम लोग चेक करते हैं ना, बाकी वैसे ही हम लोग यहाँ चेक करेंगे। यहाँ ओके है तो ओके दे दीजिए। ओके, एक्सटिंग्विशर के लिए अलग जो checklist होता है वो अलग होता है। जैसे वो लोग हम लोग फिलअप करते हैं पूरा, जैसे वो आपका ओके है तभी ओके करते हैं ना, तो यहाँ भी अगर वो checklist में जैसे हम लोग फिलअप किए थे वो सब यहाँ ओके है तो ओके करेंगे। और फर्स्ट एड बॉक्स जो होता है उसके लिए अलग से आपको checklist बनाना पड़ता है। उसके बाद आता है अगर एक्स्ट्रा कोई पॉइंट है तो यहाँ पुट करना पड़ेगा। उसके बाद जो ये चेक किया उसका सिग्नेचर, मैनेजर का सिग्नेचर, एचएससी मैनेजर का लास्ट में सिग्नेचर होता है। तो ऐसे बनाया जाता है checklist. Okay, bye, thank you.